Hello friends, good morning, welcome to classes. आज है 15 अगस्त 2020 और 15 अगस्त 2020 से जितने भी Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ ही मैं आपको हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा, तो आप हमारा वीडियो पूरा और एंड तक ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, आप उस क्वेश्चन का जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। साथ ही क्वेश्चन से जुड़ी जितनी भी जानकारी आपके पास अवेलेबल हो आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखा कीजिए, ताकि आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए। आपके पास जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं आप उस ग्रुप में हमारे वीडियो को शेयर कीजिए और साथ ही हमारे चैनल AD Star Classes को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व अंगदान दिवस कब मनाया गया है? अभी हाल ही में 13 अगस्त को विश्व अंगदान दिवस मनाया गया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, 13 अगस्त। विश्व अंगदान दिवस हर साल 13 अगस्त को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। ये दिन अंगदान के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने और मृत्यु के बाद लोगों को अंगदान करने के लिए प्रेरित करने के लिए प्रत्येक वर्ष 13 अगस्त को मनाया जाता है। अंगदान दाता की मृत्यु के बाद उसके हृदय, लीवर, गुर्दे, आंतों, फेफड़े और अग्नाशय जैसे अंगों को बचा लेना या फिर किसी अन्य व्यक्ति में प्रत्यारोपण करना जिसे अंग की आवश्यकता है। इसके अलावा कॉर्निया, हृदय की वाल्व, हड्डी और त्वचा के ऊतकों को प्राकृतिक मृत्यु के मामले में दान किया जा सकता है, जबकि हृदय, जिगर, आंतों, गुर्दे, फेफड़े और अग्नाशय जैसे अन्य महत्वपूर्ण अंगों को केवल मस्तिष्क की मृत्यु के मामले में दान किया जा सकता है। यदि 18 वर्ष से कम आयु का कोई व्यक्ति अंगदान करना चाहता है तो उसे माता-पिता या अभिभावक को एग्रीमेंट करना होगा। कोई भी व्यक्ति आयु, जाति, धर्म, समुदाय आदि के बावजूद अंगदाता हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने महिला सशक्तिकरण के लिए अरुणोदय योजना की शुरुआत की है? अभी हाल ही में असम गवर्नमेंट ने महिला सशक्तिकरण के लिए अरुणोदय योजना की शुरुआत की है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, असम। असम गवर्नमेंट महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए महत्वाकांक्षी योजना अरुणोदय योजना के तहत प्रत्येक महीने 1730 गरीब परिवारों को 830 रुपये प्रति माह प्रदान करेगी। ये योजना असम की सबसे बड़ी योजना होगी। नई योजना के लिए 280 करोड़ रुपए की राशि रखी गई है। अब असम की बात है तो असम की कैपिटल दिसपुर के, इसके वर्तमान समय के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल और असम के वर्तमान समय के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। इसके अलावा असम के दो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछाते हैं। सबसे पहला काजीरंगा नेशनल पार्क और दूसरा है मानस नेशनल पार्क। और काजीरंगा नेशनल पार्क ये एक सींग वाले गैंडे के लिए काफ़ी फेमस है और एक सींग वाला गैंडा ये असम और पश्चिम बंगाल भारत के दो राज्यों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसने S E P two point zero कार्यक्रम के दूसरे संस्करण को लॉन्च किया है? अभी हाल ही में नीति आयोग ने S E P two point zero कार्यक्रम का दूसरा संस्करण लॉन्च किया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, नीति आयोग। नीति आयोग के अटल नवाचार मिशन द्वारा डेल टेक्नोलॉजीज के साथ भागीदारी में छात्र उद्यमशीलता कार्यक्रम यानी एस ई पी, जिसे फुल फॉर्म है स्टूडेंट इंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम 2.0 के दूसरे संस्करण को लॉन्च किया गया है। छात्र उद्यमशीलता कार्यक्रम को अटल टिंकरिंग लैब्स यानी ए टी एल एस के युवा नवाचारकर्ताओं यानी अन्वेषकों के लिए लॉन्च किया गया ताकि उन्हें डेल वॉलंटियर्स के साथ मिलकर काम करने में सक्षम बनाया जा सके। अब नीति आयोग की बात है, सबसे पहले नीति आयोग का फुल फॉर्म जानते हैं। इसका फुल फॉर्म है national institution for transforming India. इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके वर्तमान समय के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और इसके वर्तमान समय के सीईओ यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं अमिताभ कांत। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चुनक्करा रामन कुट्टी का निधन हुआ है, वो कौन थे? तो चुनक्करा रामन कुट्टी ये एक कवि गीतकार थे और इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, कवि गीतकार। मलयालम कवि गीतकार चुनक्करा रामन कुट्टी का निधन हो गया है। उन्होंने छत-, इन्होंने 76 यानी 76 फिल्मों के लिए 215 से अधिक गीत लिखे हैं। उनके कुछ हिट गीतों में जैसे श्याम मेघ में नी जो कि आदिगन की है, सिंदूरी थिलकभूमि जो कि कुडलाई थेड़ी की है, नी अरिंजो मेले मनत जो कि कंदू कंदरिंजू की है, हृदय वाहनीले गीकी कायो जो कि कोटायम कुनुकथनम शामिल हैं। उन्हें 2015 में केरल संगीत नाटक अकादमी के गुरु श्रेष्ठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और ये मुख्य रूप से केरल राज्य से बिलोंग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के खाजे और अरमल मिर्च तथा मिंदोली केले को जीआई टैग प्रदान किया गया है? अभी हाल ही में गोवा के खाजे, हरमल मिर्च और मिंदोली केले को जीआई टैग प्रदान किया गया। जीआई टैग का मतलब होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, गोवा। गोवा के पारंपरिक त्योहारी मीठे पकवान खाजे, मसालेदार हरमल मिर्च और मिंदौली केला जिसे मोयरा केला के उपनाम से भी जानते हैं, इन तीनों को भौगोलिक संकेतक रजिस्ट्री से भौगोलिक संकेत यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग दे दिया गया है। खाजे को क्लास 30 वाले खाद्य पदार्थों और मोयरा केला को क्लास 31 के तहत जीआई टैग मिला है। बिसोलिम आधारित all Goa Khaja producers association यानी ए जी के पी ए ने 2019 में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के माध्यम से खाजे के जीआई टैग के लिए आवेदन किया। मेंदोली बनाना गोवर्स एसोसिएशन इब्रामपुर पेरनेम ने मोयरा केले के जीआई टैग के लिए आवेदन किया था।
वहीं हरमल पेरनेम चिल्ली ग्रोअर्स एसोसिएशन ने हरमल मिर्च की जीआई टैग के लिए आवेदन किया था। भारत में जीआई पंजीकरण को भौगोलिक संकेतक यानी पंजीकरण और संरक्षण अधिनियम 1999 द्वारा दिया जाता है, जो सितंबर 2003 से मुख्य रूप से भारत में लागू हुआ था। एक जीआई टैग उत्पादन को अवैध रूप से उपयोग करने से बचाता है और स्थानीय उत्पादकों के समुदाय को लाभ सुनिश्चित करता है। अब गोवा की बात है तो गोवा की कैपिटल पणजी है। गोवा के वर्तमान समय के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत और गोवा के वर्तमान समय के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। इसके अलावा बात आई है जीआईआर की यानी जियोग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्री की, तो इसका मुख्यालय वर्तमान समय में तमिलनाडु के चेन्नई में है। और चेन्नई आपको याद रखना है, चेन्नई का पुराना नाम था मद्रास। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रबंधन पर राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह की अध्यक्षता की है? अभी हाल ही में डॉक्टर वी के पॉल ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्रबंधन पर एक राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह की अध्यक्षता की है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, डॉक्टर वी के पॉल। नीति आयोग के सदस्य हैं डॉक्टर वी के पॉल। इन्होंने कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीन प्रबंधन पर राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह की बैठक की अध्यक्षता की है। समिति द्वारा टीकों की उपलब्धता और इसके वितरण तंत्र को सुनिश्चित करने के उपायों पर विचार विमर्श करने के लिए एक बैठक आयोजित की गई थी। इसके अलावा ही साथ में इसमें इन्वेंट्री प्रबंधन के लिए डिजिटल बुनियादी ढांचे के निर्माण के कार्यान्वयन तंत्र पर भी चर्चा हुई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने देश भर में W G D P women connect challenge launch किया है? W G D P women connect challenge अभी हाल ही में रिलायंस फाउंडेशन ने लॉन्च किया है, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, रिलायंस फाउंडेशन। रिलायंस फाउंडेशन ने United Nation Agency for International Development यानी यूएसएआईडी और women's global development and prosperity यानी डब्ल्यूजीडीपी के साथ मिलकर देश भर में WGDP women connect challenge launch किया है। भारत में डब्ल्यूजीडीपी यानी वुमेन कनेक्ट चैलेंज लिंग विभाजन के साथ साथ डिजिटल डिवाइड के अंतर को कम करने के लिए शुरू किया गया। Women's global development and prosperity यानी डब्ल्यूजीडीपी ये पहल फरवरी 2019 में व्हाइट हाउस द्वारा शुरू की गई था और व्हाइट हाउस ये अमेरिका में है। अमेरिका की संसद जहाँ पे, जैसे हम इंडिया में जहाँ पे संसद है, राज्यसभा और लोकसभा हम वहाँ कहते हैं पार्लियामेंट, इस तरीके से अमेरिका की संसद जहाँ पे इकट्ठा होती है, वहाँ के बड़े-बड़े एमएलए और एमपी जहाँ पे इकट्ठे होते हैं, जहाँ पे बैठ के वो अपने कन्वेंशन को या फिर उनका जो सम्मेलन होता है उस सम्मेलन को संपन्न करते हैं, उसे हम कहते हैं व्हाइट हाउस, और जो कि अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में है।
ये 2025 तक दुनिया के विकासशील में लगभग 50 मिलियन महिलाओं तक पहुंचकर महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण के लिए पहला संपूर्ण सरकारी दृष्टिकोण है और ये पहल तीन स्तंभों पर केंद्रित है। ये स्तंभ हैं कार्यबल में समृद्ध महिलाएं, उद्यमी के रूप में सफल महिलाएं और अर्थव्यवस्था में सक्षम महिलाएं। अब रिलायंस फाउंडेशन की बात है तो इसके संस्थापक और अध्यक्ष हैं नीता अंबानी। इसके अलावा यूएसएआईडी की बात है यानी United Nation Agency for International Development, तो इसकी कार्यवाहक प्रशासक हैं जॉन बर्षा। अगला क्वेश्चन है किसने लैप्स पॉलियों को फिर से चालू करने के लिए स्पेशल रिवाइवल कैंपेन नामक एक विशेष योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में एलआईसी ने, एलआईसी यानी life insurance corporation of India ने लैप्स पॉलियों को फिर से स्टार्ट करने के लिए एक स्पेशल रिवाइवल कैंपेन नामक विशेष योजना शुरू करने के लिए अनाउंसमेंट किया है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है, एलआईसी। भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी ने लैप्स, लैप्स का मतलब होता है रुकी हुई जो पॉलियाँ होती हैं उनको फिर से चालू करने के लिए स्पेशल रिवाइवल कैंपेन नामक एक विशेष योजना शुरू करने की घोषणा की है। ये अभियान 10 अगस्त से 9 अक्टूबर तक चलाया जाएगा, जिसके दौरान ग्राहक अपनी लैप्स पॉलिसी को दोबारा चालू कर सकते हैं। अब एलआईसी की बात है तो एलआईसी यानी life corporation, life insurance corporation of India, इसकी स्थापना 1 सितंबर 1956 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर महाराष्ट्र के मुंबई में है और इसके वर्तमान समय के अध्यक्ष हैं एम आर कुमार। अगला क्वेश्चन है किसे steel authority of India limited यानी एस ए I L का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? अभी हाल ही में सोमा मंडल को एस ए I L यानी steel authority of India limited का नया अध्यक्ष अपॉइंट किया गया। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए सही है, सोमा मंडल। सोमा मंडल को सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड यानी पब्लिक इंटरप्राइजेज सिलेक्शन बोर्ड द्वारा steel authority of India limited यानी एस ए I L के अगले अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। वर्तमान अध्यक्ष अनिल चौधरी की ये जगह लेंगी। अब सेल की बात है तो सेल की स्थापना 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और अब इसके अध्यक्ष तो यही बन जाएंगी सोमा मंडल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने Arrow two ballistic missile interceptor का सफल परीक्षण किया है? अभी हाल ही में इजराइल ने Arrow two ballistic missile interceptor का सफल परीक्षण किया, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, इजराइल।
इजराइल ने अपने उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली एरो टू बैलिस्टिक मिसाइल इंटरसेप्टर का सफल परीक्षण किया है। भूमध्य सागर के ऊपर मध्य इजराइल में परीक्षण स्थल पर इस मिसाइल का परीक्षण किया गया। इजरायली वायुसेना और इजरायली एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका की मिसाइल रक्षा एजेंसी यानी एमडीए ने इसका परीक्षण किया है। एरो टू इंटरसेप्टर ने स्पैरो टारगेट मिसाइल को शामिल किया, जो एक सतह से मिसाइल तक लंबी दूरी तक मार करने वाली भी है और इसका नियोजित प्रक्षेपण वर्ग का प्रदर्शन किया गया है। अब इसराइल की बात है तो इसकी कैपिटल है यरूशलेम, इसकी करेंसी है इजरायली न्यू सेकल और इसराइल के वर्तमान समय के प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू और इसराइल के वर्तमान समय के प्रेसिडेंट हैं रूम्बे रूबी रिवलिन। आगे बढ़ते हैं। कल मैंने आपसे क्वेश्चन किया था, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया है? क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही था, 12 अगस्त, और लगभग सभी बच्चों ने इसका सही आंसर दिया। एक बार मैं आपसे फिर कहूँगा, आपको क्वेश्चन के बारे में जितनी भी जानकारी पता है आप उसे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जिससे कि आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। आगे बढ़ते हैं और आज का अपना क्वेश्चन देखते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में जारी साल 2020 के सबसे महंगे एक्टर्स की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? क्वेश्चन के चार ऑप्शन हैं, Ryan Reynolds, Dwayne Johnson, Mark Wahlberg और अक्षय कुमार। एक बार मैं आपसे फिर कहूँगा, आपको क्वेश्चन के बारे में जितनी भी जानकारी पता है आप उससे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, जिससे कि आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन हो सके। इसके अलावा अगर आपको हमारी किसी वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप और WhatsApp group का लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारा ग्रुप ज्वाइन कीजिए और वहां पे आपको सारे वीडियोस की पीडीएफ एक साथ अवेलेबल मिल जाएगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद।